तो सबसे पहले हम यह बात करते हैं कि गाजर खाने का सही समय सही तरीका फायदे नुकसान और एक दिल में आपको कितनी गाजर खानी चाहिए तो सबसे पहले हम यह बात करते हैं कि गाजर खाने का सही समय क्या होता है गाजर खाने का कोई पर्टिकुलर टाइम नहीं है गाजर को आप किसी भी समय खाते हैं तो यह आपके लिए फायदे बंद ही होती है इनफेक्ट यदि आप इसे खाली पेट खाते हैं तो इससे भी यह आपके डाइजेशन को बहतर बनाती है बस खाना खाने से पहले आप इसे मत खाएए नहीं तो इससे आपका पेट भरा हुआ महसूस होगा साथ ही यदि आप ओवर इटिंग से परिशान हैं और आप अपनी डाइट को कंट्रोल कर रहे हैं तो आपको अपने खाने में गाजर को जरूर रेट करना चाहिए साथ ही आपको इस बात का ध्यान रखना है कि रात के समय आपको गाजर खाने से बचना चाहिए तो चलिए अब यह भी जान लेते हैं कि आपको एक दिन में कितनी गाजर खानी चाहिए रोज एक से दो गाजर खाना आपके लिए इनफ होता है लेकिन आप अपनी रिक्वाइर्बेंट के अनुसार इसे कम या ज़्यादा कर सकते हैं रोज गाजर खाने से यह आपके digestive system को बहतर बनाता है साती इसमें vitamin C होता है जो कि आपकी रोग प्रतिरोधक शमता को तेजी से increase करता है तो अब हम यह बात करते हैं कि गाजर खाने का सही तरीका क्या होता है वैसे तो गाजर को कच्चा और सलाद के रूप में खाना सबसे बहतर माना जाता है लेकिन आप इसका juice बना कर भी पी सकते हैं और यदि आप इसका juice बनाते हैं तो आप इसमें कुछ दूसरी सबजियां भी add कर सकते हैं जिससे इसका taste तो बढ़ता ही है साथ ये और भी जादा healthy हो जाता है आप चाहें तो गाजर की सबजी या फिर mix batch के साथ इसे बना कर खा सकते हैं ये भी बहुती अच्छा option होता है आप गाजर का हलवा बना कर भी खा सकते हैं जो कि बहुती tasty और healthy होता है गाजर इतना जादा गुड़कारी होता है कि इसे खाने से आपको धेरों फाइदे मिलते हैं गाजर बिटामी A का best source है इसके साथ ही इसमें beta carotene भी पाया जाता है जो कि आपकी आँखों की health को हमेशा बना कर रखते हैं यदि आपको चस्मा लगता है उम्र बढ़ने के साथ साथ आपके आँखों की रौसनी कमजोर हो रही है आपको दुन्दला दिखाई देता है आपकी आँखों से पानी आता है या फिर आपको मोतिया बिंदी की problem है या हम कहें कि आँखों की किसी भी तरह की problem में गाजर खाना आपके लिए बहुत ज़्यादा effective होता है यदि आप इन सारी problem से बचना चाहते हैं अपनी आँखों को हमेशा healthy बना कर रखना चाहते हैं तो आपको गाजर जरूर खाना चाहिए गाजर इतनी बहतिरीन vegetable है कि यह cancer के impact को भी कम कर सकती है गाजर में keritonite पाया जाता है जो कि एक बहुत अच्छा antioxidant है अच्छा antioxidant होने का यह मतलब है कि यह आपके सरीर को free radicals से बचाता है और यदि आपके सरीर में cancer की cells बनती है तो यह उन्हें भी रोकने में मदद करता ह यदि आपका blood pressure maintain नहीं रहता है आपके दिल की सेहत खराब है हमेशा stress रहता है तो आपको गाजर जरूर खाना चाहिए गाजर में potassium की मातरा लगभग 320 mg होती है जो कि हमारी daily need का लगभग 9% कवर करता है potassium आपकी blood vessels और arteries को फैला कर उसमें blood circulation को तेज कर देता है जिससे क्या होता है कि आपके heart में बहुती कम pressure पड़ता है इसलिए जब भी आपको stress feel हो या फिर आपको लग रहा है कि आपका blood pressure बग रहा है तो आपको गाजर जरूर खाना है यदि आपको अपना बजन बिना किसी क calories लगवक 41 होती है जो आपको दिन भर energy देगा और आपका बजन बिना किसी effort के धीरे-धीरे कम होने लगेगा जदी आपको अपने सरीर की गंदगी एक बार में ही बाहर निकालना है अपनी body को detox करना है तो गाजर आपके लिए बहुत ही best option है आप हफते में एक बार गाजर क juice पी सकते हैं जिससे आपके सरीर की गंदगी एक बार में ही बाहर निकल जाएगी इससे आपका digestion बहतर होगा आपकी blood cells increase होंगी और healthy होंगी तो body को अच्छे तरीकी से detox करने के लिए गाजर आपके लिए बहुत ही अच्छा होता है इसकिन को glowing बनाने और aging को कम करने में भी बहुत ही जादा effective है गाजर में बिटामी A बिटामी C और बिटामी पाया जाता है जो कि आपकी skin की cells को heal करके रखता है इसके साथ ही गाजर आपकी skin के damage हुए tissues को भी improve करता है उनकी health को बहतर बनाता है जो आपकी aging को कम करने में बहुत ही जादा effective होते हैं तो चलिए अब हम बात करतें कि गाजर छाने से आपको क्या नुकसान हो सकते हैं जादा गाजर खाने की वज़एसे आपको करूटें ने की problem हो सकती है यह problem इसमें मौझ बीटा करोटीन की वज़एसे होती है इसमें आपकी skin में जम्म होने लगता है जिससे आपकी skin का रंग पीला पड़ने लगता है कुछ लोग ऐसे होते हैं जिन्हें की गाजर खाने से एलर्जी होती है जिसकी वज़न दस्किंड में रेसिस बनने की प्रॉब्लम सुरू हो जाती है ज्यादा घाजर खाने की वज़े लेकटेटिंग मदर्स के milk का color और taste change हो सकता है. गाजर में सुगर का level काफी अच्छा होता है इसलि 175 ज़्यादा गाजर खाते हैं तो इसे आपके सरीर में सुगर level बढ़ सकता है इसलिए यदि सुगर के पेसेंट हैं तो इसे कम मातरा में खाये और पिर ओबाल कर खा सकते हैं तो friends यह था आजका वीडियो उम्मीद करती हूं कि आजकी जानकारी आपको पसंद आई होगी। ये ई जानकारी आपको पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लायक जरूर करिए। झाल झाल